पहले सवाल का।
बहुत आसान है भाई, एक ये हो गया और एक ये हो गया, दो Triangle हो गए।
अच्छा, ये जिन्हें सिखाने आया है ना, ये जितने भी मेरे चीता बैठे हैं ये सब जाने कि इसमें दो ना है, इसमें तीन है। सबसे पहली बात तो ये सुन ले, आगे से ध्यान रखिए, एक ये और एक ये तो बताया है, और एक ये तीसरा वाला बड़ा भी Triangle है। बात आ रही है समझ में? और जब हम गिने ना तो, तो जैसे यहाँ तो बिल्कुल ही फंस जाओ, टम्पू से ही पलट जाए। बात आ रही है समझ में? अब ध्यान से समझ ले, पूरा चैप्टर बताऊंगा कैसे कैसे बनती है। दस बारह मिनट का टाइम है प्यारे साथियों, दस बारह मिनट की इस वीडियो में मैं आपको बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं। आप सभी भी ध्यान से देखो, और, और नए मास्टर जी अभी एक बार ध्यान से बहुत बढ़िया तरीका से, नए मास्टर जी हमारे, तो ये भी बहुत ध्यान से देखेंगे, देखेगा ना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बहुत शानदार तरीके से आज के सेशन को। और प्यारे बच्चे ध्यान से समझना, आजा नजदीक। जब कभी भी ऐसे सवाल आ जाए तो हमें काउंटिंग नहीं करनी अलग से, क्योंकि वो होगी भी नहीं। मैं स्टार्ट कर रहा हूं। हमें करना क्या है कि हम लोगों को यहां पर नंबरिंग कर देनी है, एक नंबर दो नंबर, खाने गिन सकते हो, नंबरिंग ही तो कर रहे हैं, इनको आपस में जोड़ दो तो ये दो और एक कितने हो गए, तीन हो गए, ठीक है। यहां पे देखो एक दो तीन चार, कितनी नंबरिंग तक गई है, चार नंबरिंग तक गई है। कुछ ना करनी, सब आपस में जोड़ देनी है। तो चार तीन सात दो नौ और एक दस, ये आंसर है इसका। यहां भी नंबरिंग कर दो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस और ग्यारह, सब जोड़नी है। ग्यारह दस इक्कीस नौ तीस आठ अड़तीस सात पैंतालीस छह इक्यावन पांच छप्पन चार साठ तीन तिरसठ दो पैंसठ और एक छियासठ। लेकिन मुझे ये भी पता है तो जैसे ऐसे जोड़ने में बहुत टाइम लगाएंगे और गलत भी कर सके। तो यहाँ पे अपना गणित वाला फॉर्मूला डायरेक्ट लगा सकते हैं, लगातार संख्याओं का योगफल वाला फॉर्मूला। जैसे ये लास्ट, जैसे ना अगर बड़ी संख्या ग्यारह तक गई है नंबर, एग्जामिनर पंद्रह तक भी भेज सकता है।
हाँ जी।
तो प्यारे दोस्तों करने की बात क्या है कि हम लोग बस ये कर लेंगे, लास्ट की संख्या देखो कितनी है, ग्यारह, इस संख्या लिख लो, और ग्यारह से अगली संख्या क्या आवे, बारह, तो बारह से गुणा करके दो से भाग दे दो, ठीक है।
ग्यारह, बारह,
तो दो छिक्के बारह और ग्यारह छिक्के छियासठ, इन सब का योगफल भी कितना था छियासठ, और वैसे भी कितना छियासठ।
छियासठ।
ये हर जगह अप्लाई हो जाएगा, कितनी भी लंबी संख्या जा रही हो। ये इसकी पहली टाइप हो गए, समझ में आ गई?
हाँ जी।
कुछ बताई मैंने, कुछ ना, सभी नंबर में नंबरिंग करके सबको आपस में ऐड कर दो, मामला खत्म। कभी कभी एग्जामिनर ऐसे भी सवाल बना दे जिसमें यहां पे लाइन बना देता है। प्यारे बच्चे जब लाइन बना देता है तो हम फंस जाते हैं, हमें लगता है इसमें लाइन आ गई, लेकिन हमें करना क्या है, हमें केवल और केवल पहले की तरह आंसर करना है। भूल जाओ कि कोई लाइन आई है, लाइन ने भूल जाओ, बिल्कुल भूल जाओ। तो तुम्हें करना क्या, देख ध्यान से, एक दो तीन चार, ठीक है, जोड़े ने पहले की तरह चार तीन सात दो नौ और एक दस, बोले ना आए कितने हो गए दस, चार तीन सात दो नौ और एक दस।
हाँ जी। दस। दस।
अब क्या करना है कि अब जैसे ये लाइन आई है तो ये कुछ खाने में विभाजित भी तो हुई होंगी, तो विभाजित जिन्हें में हुई है उनमें हम टिक लगा दो, कितने खाने बने, कितने में विभाजित हुई है।
हाँ जी।
तो देख पहला टुकड़ा तो ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, कितने खाने बने तीन, अरे बोल कितने तीन, कितने प्यारे साथी तीन।
तीन। तीन।
तो यहां पे एक काम करो, दस में तीन की गुणा कर दो, दस तिया तीस। ये सवाल का आंसर आ गया। जितने में हो मैं उतने में। जैसे ये है, ध्यान से समझ, बेसिक है, नीचे एक दो तीन चार पांच छह, कितने? छह। जोड़ो, सबसे पहले काम है जोड़ो। छह पांच ग्यारह, चार पंद्रह, तीन अठारह, दो बीस और एक इक्कीस, इक्कीस लिख दई। अब क्या करना है, वही पहले वाली स्टाइल में एक दो तीन चार, चार तो इक्कीस चौक चौरासी, इक्कीस चौक बताओ ना तुम यहां बताओगे, अरे गुणा करके देख ले, चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो ये कितनी बन गई?
एक दो तीन चार
चौरासी।
चौरासी।
बात आ गई यहां तक सब है समझ में। अब तुम कहोगे और क्या नया बन सके। और देखो कभी कभी ना, जैसे ये लाइन यहां से लेके यहां तक गई है ना, पर कभी कभी इस लाइन ने छोटी भी छोड़ दिया है, तो कैसे करेंगे यहां भी समझा देता हूं कैसे करना है।
हाँ जी।
पहले इस नीचे वाली लाइन के आधार पर टोटल काउंट करो, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ सात पंद्रह, छह इक्कीस, पांच छब्बीस, चार तीस, तीन तैतीस, दो पैंतीस और एक छत्तीस, तो ये हो गई।
सात आठ।
ठीक है मेरे भाई। अब ये जो लाइन गई है ये वाली, ये यहां तक गई है, तो यहीं तक ही काउंटिंग करनी है। मैंने कही ये काउंटिंग यहीं तक करनी है। फिर देखो एक दो तीन चार पांच पॉइंट तक ही तो है ये, तो पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह ने इन्हें जोड़ लो। बात आ रही समझ में। अब देखो ये लाइन कितने पर गई है, एक दो, दो और एक तीन, इन्हें जोड़ लो, तीन लिख दी मैंने। ये एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस ये हो गए, और एक दो तीन, तीन दो पांच और एक छह ये हो गए। तो देखिए छह पांच ग्यारह, तीन चौदह और छह बीस की जीरो, सही है। छह पांच ग्यारह, तीन चौदह, छह बीस की जीरो हासिल दो, तीन दो पांच और दो सात, आंसर हो गया सत्तर। बात आई समझ में? नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट है। अब देखो इधर को आजा थोड़ा सा, अब देखो ध्यान से इस सवाल है, तो ये आया एक दो तीन चार पांच छह, सही है।
हाँ जी।
छह पांच ग्यारह, चार पंद्रह, तीन अठारह, दो बीस और एक इक्कीस, सही है मेरे भाई।
इक्कीस।
अब देखो एक दो तीन, ये लाइन कहां गई, तीन, तीन दो पांच और एक छह, सही है।
छः।
यहां देखो एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस, बोले ना आए कितना दस। यहां देखो एक दो तीन, तीन दो पांच और एक छह, जोड़िए एक बार इन्हें, ए, एक और छह सात और छह तेरह का तीन हासिल एक, दो और एक तीन और एक चार, तैतालीस आंसर है। ये सीधा सा कॉन्सेप्ट है। अब मैं तुम्हें बताता हूं इसमें और कौन कौन से कॉन्सेप्ट बनते हैं। देखो ध्यान से, मान के चलो ऐसा सवाल आ जाए, अब कैसे करेंगे, जैसे पहला सवाल है, बस यहां हमें एक चीज याद रखनी है, जब किसी वर्ग आयत के अंदर दो या दो से अधिक रेखाएं एक दूसरे को परस्पर काट दें, क्या कर दें, काट दें, तो कुल खाने गिन के दो की गुणा कर दे करें, मामला वहीं की वहीं खत्म है। तो तुम्हें करना क्या है, देखिए एक बार कितने खाने जल्दी जल्दी, एक दो तीन चार, कितने खाने, चार, तो चार को डबल ना कर सके तू, चार का डबल ना कर सके, चार दूनी आठ, खत्म मामला, सही है।
चार। आठ।
अब देख यहां देख, यहां जल्दी आंसर बता, एक दो तीन चार पांच छह, तो जल्दी बता छह दूनी छह दूनी बारह, कोई दिक्कत ही ना मेरे भाई। अब यहां का आंसर तुझे बताना, जल्दी बता, काउंट कर कितने खाने, कितने खाने, चल इधर को आए के आंसर बता जल्दी, ले इन्हें समझा दे जल्दी से, खाने कितने बन रहे हैं जल्दी।
सोलह। सोलह। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और आठ के दुगने सोलह।
आठ के दुगने सोलह, वाह तेरा कोई ना जवाब, तू चीज लाजवाब, बहुत जबरदस्त सीख गया भाई ये। आठ दूनी सोलह, यहां जा, बहुत बढ़िया, ए भाई वाह शानदार, देख रहे हो।
हाँ जी भाई।
अब ध्यान से समझो आगे का कॉन्सेप्ट क्या है प्यारे बच्चे। अब देखो ऐसे सवाल नो, अब की बार एग्जामिनर ने ये दोनों जोड़ के बना दिए, जोड़ दिए इस बार कैसे करना है देख ध्यान से।
हाँ जी।
यहां देखो अभी अभी हमने ये पढ़ी, मान के चल ये दोनों अलग अलग ना है, यहां से बीच में गैप ऐसे अलग अलग मान लिए।
हाँ जी।
अब हमने क्या किया, एक दो तीन चार है के ना है, तो चार दूनी, जल्दी बता, चार दूनी, चार दूनी आठ।
आठ आठ
और अच्छी तरीका से हम इस बात जाने, एक दो तीन चार इसमें तो चार दूनी आठ इसमें, तो भैया कुल मिला के आठ प्लस आठ कितने हो गए, सोलह तो ये हो गए।
आठ सोलह।
लेकिन अच्छी तरह पता है जब दो चीजें बच्चे आपस में मिलती हैं तो वो मिलने के बाद किसी ना किसी अलग Triangle का निर्माण करती हैं। तो अब ध्यान से समझियो कैसे करना है प्यारे बच्चा, जब ये दोनों मिलेंगी तो कैसे बनाएंगी, एक Triangle तो यहां से जाएगा स्यू देसी, बात आ रही है समझ में, देखिए बड़ा वाला, अरे हाँ या ना भैया, Triangle एक तो ये हो गया, ये दोनों को बेटा मिलके बन रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
आठ पहले वो जो अकेले में बने, आठ दूसरे वो जो अकेले में बने, ये एक मिलके बन गया। और देखियो ऊपर से एक उल्टा सा और देख, ये भी तो दिख रहा होगा उल्टा लटक रहा है, Triangle ना है, सीधे उल्टे से फर्क ना पड़े।
और भी
दो ये एक्स्ट्रा Triangle हो गए। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है दोनों इन्हें प्लस कर दो तो सोलह और दो कितना आंसर है इसका, अठारह।
अट्ठारह।
खत्म कहानी। अब इसमें एक चीज थोड़ी सी छोटी सी ध्यान से समझो, आठ इसमें होंगे, बोलो भाई एक बात बताओ, मैं यही तो कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूं, आठ इसमें है कि ना, आठ इसमें है कि ना, आठ इसमें है कि ना, तो आठ तिया चौबीस तो ये हो गए, चौबीस तो ये हो गए।
हम्म। चौबीस।
अब ध्यान से सुनियो सभी, चौबीस तो ये हो गए। अब वही वाली कहानी है, मिलकर कोई ना कोई नया Triangle बना होगा। तो जब Triangle बना होगा तो एक चीज बताओ, ये वाला Triangle बना होगा कि ना, कितने होगा ये, एक Triangle, हाँ या ना।
एक
अब इधर से अगर मैं इधर को जाऊं तो ये दूसरा Triangle यहां बनेगा कि नहीं, जल्दी से समझो एक बार। तीसरा Triangle ऊपर ये वाला उल्टा बनेगा कि नहीं, और चौथा वाला ये वाला उल्टा Triangle बनेगा कि नहीं। तो कितने बन गए ये, चार और बन गए, तो चौबीस में चार और जोड़ दो, चौबीस और चार कितने हो गए मेरे भाई, अट्ठाईस Triangle.
अट्ठाईस।
बात आ गई समझ में, ये कॉन्सेप्ट। अब तुम कहोगे भैया और सिखाओ, ऐसे सीखो आओ, देखो ध्यान से समझो, इस सवाल समझो।
तुम कहो भैया इसमें कैसे? तो एक चीज देखो ध्यान से, मुझे ये बताओ यहाँ पे ये कितने ऐसी लाइन सी, मैंने ऐसे वाला त्रिभुज बताया था तो हम गिने करें सीधे के ना, अब ये टेढ़ा सा ही तो है ऐसा है, तो गिन लो एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस तो ये हो गए, और एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस ये हो गए, तो दस और दस बीस आंसर है।
तीन सात दो नौ एक दस, एक दस बीस हो गए।
दोनों को मिलकर कोई बनना नहीं है तो बीस आंसर है। लेकिन बच्चे यहाँ एग्जामिनर एक गलती कैसा करवावे वो चीज समझो। यहाँ देखो, यहाँ पे मैंने एक दो तीन चार पांच छह, कितने हुए? छह पांच ग्यारह चार पंद्रह तीन अठारह दो बीस और एक इक्कीस, सही है। यहाँ एक दो तीन चार पांच छह, यहाँ भी इक्कीस, तो इक्कीस और इक्कीस कितने? बयालीस। खत्म कहानी। एक और बात ध्यान रखियो, दोनों साइड अलग अलग जोड़ियो, हवाबाजी मत करियो, है ना। ऐसा हो जाए कभी कभी यहाँ छह खाने यहाँ पांच पे ही छोड़ दे, जो मत सोचियो इधर इक्कीस है तो इधर भी इक्कीस होंगे, भैया कोई जरूरी ना है, कोई भी जरूरी ना है, कम ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है। आगे समझो, अब मान के चलो ये सवाल है, इसे बोले स्टार, क्या बोले इसे?
स्टार, स्टार
बोल रहे क्या बोले? स्टार। इसमें आठ Triangle हो में, आठ कैसे हो में सुनो, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये, छठा ये, सातवां ये वाला नीचे को और आठवां ये वाला।
आठवां ये
छह तो छोटे छोटे और दो बड़े बड़े। अरे दिख रहे हैं क्या ना? छह और दो कितने हो गए?
हाँ जी।
आठ आंसर है। हॉट स्टार में बता प्यारे बच्चा, हॉट स्टार में जो Triangle बैठेंगे वो टोटल दस Triangle बैठेंगे। ध्यान से सुनो कैसे, आ जाओ आ जाओ गुरुजी, आ जाओ इधर आ जाओ। देखो कैसे बैठेंगे, एक दो तीन चार पांच, कितने हो गए?
पाँच।
पांच तो ये हो गए। तुम कहोगे तुम तो दस बता रहे, बाकी तो दिख ही ना रहे। बच्चे हॉट स्टार में कुल पांच लाइनों का प्रयोग होता है, ध्यान से देखना कैसे। जब तुम हॉट स्टार बनाओ ना, देख एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, ये वालो ऐसो है के ना, जल्दी बात, अरे बोल दे, है के ना, ऐसो ऐसो है के ना।
हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही ऐसा ही है भैया।
ये पांच लाइन है तो एक लाइन पांच बना, एक लाइन एक त्रिभुज बनावे तो पांच लाइन पांच त्रिभुज बनावे।
हाँ जी। पाँच।
कैसे बनावे देखो ध्यान से समझो, पांच तो ये थे, ठीक है। इस वाली लाइन देखिए ध्यान से, यहां से अगर मैं ऐसे जाऊं और यहां से नीचे को आ जाऊं तो एक Triangle ये है। यहां से अगर अब ये लाइन ले ली मैंने, अब इसे देखिए, जब यहां से आऊंगा मैं और यहां से जाऊंगा इधर तो दूसरा Triangle ये है।
हाँ जी।
अब इसे देखिए, जब यहां से जाऊंगा और यहां से इधर आ जाऊंगा तो ये तीसरा Triangle है। अब इस लाइन देखियो, जब यहां से मैं जाऊंगा और यहां पे आ जाऊंगा तो ये चौथा Triangle है। अब इस लाइन देख, जब मैं यहां से जाऊंगा और यहां से आ जाऊंगा तो पांचवा Triangle है। पांच प्लस पांच, एक बार जोर से बोल दे कितने, जोर से बोलो दस, ठीक है, तो दस ये हो गए।
दस Triangle हो गए। दस।
अब समझो ध्यान से अगला कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे ज्यादा बच्चा गलती कहां करता है, किस कॉन्सेप्ट में करता है? इस कॉन्सेप्ट में सबसे ज्यादा गलती होती है। इस गलती का सॉल्यूशन समझो। इसका आंसर एक दो तीन चार और एक कंप्लीट बड़ा वाला पांच है, कोई दिक्कत है ही नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन इन सवालों में बच्चा गलती करता है। मैं तुम्हें बता रहा हूं सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट क्या है, ध्यान से समझो। तुम्हें करना क्या है, इनके ऐसे लाइन गिनो, एक दो तीन, कितने खाने हैं? तीन। कितने खाने? तीन। तो तीन तक नंबरिंग कर लो, एक दो तीन, ठीक है।
तीन तक नंबरिंग कर ली, चार होते तो चार तक करता, पांच होते तो पांच तक। अब क्या करना है, एक के सामने एक डायरेक्ट लिख लो, ठीक है।
हाँ जी।
अब नीचे को क्रॉस में जाओ तो एक के क्रॉस में क्या है, दो, तो एक और दो कितने, तीन है ये, तो तीन के क्रॉस में क्या है, तीन, नीचे को जाना है क्रॉस में, तीन और तीन छह, तो प्यारे बच्चे ये हो गए छह तीन नौ और एक कितने, दस, सही है, दस आंसर ना है पर अभी।
तीन। छः।
अब क्या करना है, दस लिखने के बाद अब नीचे से ऊपर जाओ और जो पहला वाला छह है इसे काट दो, सही है, पहला वाला काटना है, अगले पर राइट लगाना है और फिर काटना है। बस ये समझ जाओ, सबसे नीचे से ही ऊपर को जाना है, नीचे से ऊपर, पहला वाला काटो फिर राइट, फिर काटो फिर राइट, फिर काटो फिर राइट, और स्टार्टिंग काटने से करनी है। तो राइट कहां लगा, तीन पे, दस में तीन और जोड़ दो, दस और तीन तेरह है, सही है। प्रैक्टिस के तौर पे इसे समझो, एक दो तीन चार, कितने खाने, चार, तो एक दो तीन चार, कितने, चार, तो एक के सामने एक बताई, अब एक के क्रॉस में आओ, क्या आया, दो, एक और दो तीन, तीन के क्रॉस में तीन और तीन छह, छह के क्रॉस में छह और चार दस, दस छह सोलह तीन उन्नीस और एक बीस बन गए, बीस बन गए।
तीन चार। चार। एक। तीन। छः। दस। हाँ जी।
इन सबका योग नीचे से ऊपर चलेंगे और पहले वाले क्या करेंगे, काटेंगे।
आठ।
तो मैंने दस काट दिया, फिर छह पे राइट, फिर काट दिया, फिर एक पर राइट, तो छह पर राइट और एक पर राइट है, छह और एक सात पर राइट है, तो सात जोड़ दो, बीस और सात सत्ताईस आंसर है, सही है, सही है।
जोड़ दिया। सत्ताईस।
तो सभी प्यारे साथी मुझे बताना जरूर ये कैसी लगी आपको वीडियो। बच्चे इस, इस टॉपिक का हम दूसरा भाग भी लेके आएंगे, सही है पुलकित, दूसरा भाग भी लेके आएंगे, उसे मैं और शानदार तरीके से पढ़ेंगे, दस से पंद्रह मिनट का वो भी रखेंगे प्यारे बच्चे।
ठीक है।
अगर आपको ये समझ में आ रही है तो आप लोग एक तो मुझे इस सवाल का आंसर जरूर बताना, देख लेने दो इन्हें, एक तो इस प्रश्न का आंसर जरूर बताना कमेंट सेक्शन में कि क्या आंसर होगा। अगली क्लास के स्टार्टिंग में सबसे पहले हम इसी क्वेश्चन को करेंगे। दूसरी चीज मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, ये इस प्रकार की क्लासें में पूरी Reasoning के टॉपिकों की जितनी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, आपके लिए लेके आते रहेंगे प्यारे बच्चे। तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना इसका आंसर क्या है, और हां इन क्लासों का आपके लिए कितना यूज है, ये क्लासें भविष्य में कितनी आनी चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताना और एक बार लाइक कर देना। मिलते हैं आप लोगों से पुलकित के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।